अरे मोदी जी अगला ठिकाना कहा पर है जो लखनों से अपना चले है तो तुम रुखने का नामी नहीं ले रहे हो ऐसे कब तक दर बादर फिरते रहोगे अरे कब तक ऐसे फिरते रहेंगे एक ठिकाना बना लो ये बड़ी अच्छी बात कही है अरे अखलेस हम तो पगीर आदमी है निकल परते हैं जोला लेकर हम अपना ठिकाना जरूर बनाएंगे जरा पैसा तो इखटा हो जाने दो और अपना अगला ठिकाना दिल्ली है दिल्ली जाकर डेरा डालेंगे अब अपना समझ रहे हो? प्रवा है कि अपना कहीं पर ठिकाना बना लें अभी सिर्फ सक्ताबन अजार रुपे एकटे हुए है समझे थोड़ा पैसा एकटा हो जाने दो फिर एक जगा ठिकाना बना लेंगे फिलाल तो अपना दिल्ली चलना है बहां जाकर देखते हैं बहां पर अपना डेरा दूसरे बच्चों की पेंच चुरा लिया करते थे और मास्टर जी रोज तुमें मुर्गा बनाया करते थे रोज मुर्गा बनते थे तुम इसकून में सबस पिटा तुमें दोका पहाड़ा याद नहीं था तो मास्टर जी ने तुमें मारा था तुमने पैंड में सूसू कर दी थी घजब बेज़ती है याद करकर अरे मोदी जी कितने बेबकूप हो इस घोड़ा गारी पर आटो रिक्सा क्यों लाद के ले जा रहे हो अरे क्या हुआ यह बताओ यह तो चला के ले जाया जाता है चला के ले जाओ इसे बड़ी अच्छी बात कहिए अरे अगलेस तुम भी तो बहुत अकल चलता ही है आज तु ठग गया होगा इसलिए उसने मेरे इस घोड़ा कानी पर ला दिया और कहां घर छोड़ा हो इसे लेकिन तुम इस गदे को क्यो ला दियों सर पर अरे मोदी जी मैं कभी भी गदे के साथ अर्न्याय नहीं करता हूँ और क्या हम इसके ऊपर बैठ सकती है यह हमारे उपन नहीं बैठ सकता देखो मैं अबने सोसुरान जा रहा था वो है कम से कम 15 किलो मीटर दूर इसलिए 1 किलो मीटर मैं इसको उपर चल लेता हूँ ऐसी तुस्ता पर कड रहा है 17 पेटा अरे जब मैं इसे 1 किलो मीटर उपर लेके चलता हूँ तो मुझे ऐसास होता है मैं कितना थर जाता हूँ तो ऐसी ये गधि को भी ऐसास होता होगा जब मैं इसकी उपर बैट के चलता हूँगा कितने शांदार विचार रखते और मोदी जी मैं तुम्हें भी सलह देता हूँ गोडा गाली में कुझदेर गोडे को चलाया करो और कुझदेर तुम चलाया करो मिलबाट के काम किया करो